रायपुर से एक और बड़ी खबर, छत्तीसगढ़ के सभी पुलिस अधीक्षकों की बैठक आज होनी है। मुख्यमंत्री साथ सभी एसपी के साथ बैठक करेंगे, सभी जिलों के पुलिस अधीक्षक शामिल होंगे। गृह मंत्री विजय शर्मा भी बैठक में शामिल होंगे। कानून व्यवस्था, बढ़ते अपराध की समीक्षा होगी। रायपुर से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय अफसरों के साथ बैठक लेंगे, सभी जिलों के पुलिस अधीक्षक शामिल होंगे, बातचीत होगी, चर्चा होगी। गृह मंत्री विजय शर्मा बैठक में मौजूद रहेंगे। कानून व्यवस्था, बढ़ती अपराध की समीक्षा होगी, बातचीत होगी। तो छत्तीसगढ़ के सभी पुलिस अधीक्षकों की बैठक आज। रायपुर से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय अफसरों की बैठक लेंगे। रायपुर से बड़ी खबर, सभी जिलों के पुलिस अधीक्षक शामिल होंगे, गृह मंत्री विजय शर्मा भी बैठक में शामिल होंगे। कानून व्यवस्था, बढ़ते अपराध की समीक्षा होगी। अंकुश शर्मा हमारे संवाददाता राजधानी रायपुर से लाइव जुड़ गए हैं अधिक जानकारी के साथ। अंकुश, ये बैठक कितनी महत्वपूर्ण है, क्या कुछ विषय रहेंगे जिन पर बैठक में चर्चा होगी?
देखिए, काफ़ी अहम बैठक ये रहने वाली है। अगर प्रदेश के कानून व्यवस्था की सुदृढ़ बनाने के हिसाब से अगर देखा जाए तो मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय आज प्रदेश भर के जितने भी ज़िले हैं उन ज़िलों के एसपीज, आईजी, संभागों के आईजी और पुलिस विभाग के जो आला अधिकारी हैं वो इस बैठक में शामिल रहेंगे। आप जो <clears throat> मुख्यमंत्री हैं विष्णुदेव साय वो कानून व्यवस्था की समीक्षा करते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा प्रदेश के जो डिप्टी सीएम हैं जिन जिनके पास गृह विभाग है यानी विजय शर्मा, वो भी इस बैठक का हिस्सा रहेंगे। चूँकि प्रदेश भर के अलग अलग इलाकों में कानून व्यवस्था को किस तरीके से सुदृढ़ किया जाए, कैसे अपराधियों के मन में आ, कानून आ, कानून का खौफ पैदा किया जाए और जो आम लोग हैं, जो प्रदेश के जो आम रहवासी हैं, उनके मन में कानून के प्रति आ, एक सम्मान किस तरीके से पैदा हो, किस तरीके से लोगों को ऐसा एहसास हो कि वो आ, जिस जगह रह रहे हैं वहाँ वो जगह उनके लिए बहुत सुरक्षित है। इन तमाम बातों के लिए बैठक बुलाई गई है। क्योंकि ये आ, सरकार बनने के बाद अगर हम देखें तो दूसरी बार ऐसा मौका है जब मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय इस तरीके की एक बैठक ले रहे हैं। इसके पहले भी ले चुके हैं, लेकिन आज की जो बैठक होगी वो काफ़ी अहम रहने वाली है, क्योंकि आने वाले समय में प्रदेश के जितने भी ज़िले हैं उनमें एसपीज़ की अलग अलग स्थापना जो है वो कर दी गई है और सरकार बनने के बाद एक बड़े पैमाने पर जो फेरबदल हुआ था उसके बाद अब जितने भी एसपी बदले गए हैं उन तमाम एसपीज़ की जिम्मेदारी होगी कि वो अपने अपने ज़िले में कानून व्यवस्था को सुदृढ़ कर सकें, अपराधियों के मन में कानून का खौफ पैदा कर सकें और पूरी कोशिश हो को प्रदेश में जो अपराध हो रहे हैं उन पर पूरी तरीके से लगाम लगाई जा सके।
जी।
दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र यानी बस्तर संभाग की अगर हम बात करें तो बस्तर संभाग में आ, आ, कानून व्यवस्था सुदृढ़ हो, लेकिन नक्सलियों के मन में भी कहीं ना कहीं ये डर पैदा हो कि वो आ, जंगली इलाकों के अलावा जो ग्रामीण या शहरी इलाकों में जाकर जो घटनाओं को अंजाम देते हैं वो अगर शहरी इलाकों में घुसते हैं तो उनको तत्काल प्रभाव से पुलिस द्वारा पकड़ लिया जाएगा। कई तरह की बातें हैं।
कल हमने देखा है कि बजट सत्र में गृह विभाग को वित्त मंत्री ओपी चौधरी ने बहुत ओपी चौधरी ने बहुत सारी सौगातें दी हैं। प्रदेश में नौ नए थाने खुलने वाले हैं, जिसमें चार सामान्य थाने रहेंगे और पांच महिला थाने रहेंगे। तो महिलाओं की सुरक्षा के लिए भी काफ़ी अहम ये बैठक रहने वाली है। तो इस महत्वपूर्ण बैठक के लिए जो समय तय किया गया था करीब दस बजकर पैंतालीस मिनट, उससे थोड़ा सा विलंब हुआ है और माना जा रहा है कि नवा रायपुर के पुलिस मुख्यालय में कुछ ही देर बाद ये बैठक शुरू हो जाएगी।
हम्म बिल्कुल, और ये भी खबर मिल रही है विजय शर्मा मौजूद रहेंगे। आ, कानून की एक बड़ी जिम्मेदारी यहाँ पर आ, हो जाती है, क्योंकि बात छत्तीसगढ़ की हो तो नक्सलवाद भी एक बड़ा मुद्दा होता है। अंकुश, इसके बारे में भी जानकारी दीजिएगा। क्या कोई बड़ा फैसला भी लिया जा सकता है या फिर सिर्फ समीक्षा के तौर पर इस बैठक को देखें?
देखिए, जब भी कोई इस तरीके की बड़ी बैठक होती है तो स्वाभाविक तौर पर उसमें समीक्षा होती है और समीक्षा के बाद अगर कोई बड़ा डिसीजन लेना हो तो वो भी तत्काल प्रभाव से लिया जा लिया जाता रहा है। आज की बैठक की अगर हम बात करें तो मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय, गृह मंत्री विजय शर्मा के नेतृत्व में जो बैठक होगी इसमें तमाम जिले के एसपीज मौजूद रहेंगे। तो आ, ऐसा भी हो सकता है कि पुलिस विभाग के जो अधिकारी हैं वो कई बार आ, आ, कई बार किसी क्षेत्र में आ, छूट वो मांगते हैं कि वो अपने हिसाब से कार्रवाई कर सकें, तो उसको लेकर भी कोई ना कोई डिसीजन लिया जा सकता है। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात है कि प्रदेश भर में जो ज़्यादातर इलाके हैं जहां पर अपराध घटित होते हैं, शहरी इलाकों की बात करें तो पुरजोर कोशिश ये है कि तमाम जगहों को सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में रखा जाए। अगर कोई अपराध होता है तो तत्काल प्रभाव से उस पर कार्रवाई हो। ये तमाम सौगातें जो हैं बजट सत्र में बजट के माध्यम से पुलिस विभाग को मिल मिल चुकी है। तो अब ये आप चिन्हांकन शुरू होगा कि आखिर किस जगह को ज़्यादा सुरक्षित रखना है, कौन-कौन सी जगहों पर सुरक्षा के लिहाज से बड़े कदम उठाने हैं, ये तमाम बातें इस बैठक में होंगी और उस बैठक के माध्यम से माना ये।
जी जी बिल्कुल, और ऐसे में इसी लिहाज से बैठक बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। नजर बना रखिएगा अंकुश, अपडेट आपसे लेते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।